हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे analysis of rectangular wave और square wave by Fourier theorem. ठीक है, इसके लिए हमने क्या किया, एक रेक्टेंगुलर या फिर Square Wave ली है कि टाइम एक्सिस है, ये आपकी डिस्प्लेसमेंट है। ठीक है, ये हम ज़ीरो पॉइंट मान लेते हैं, ये टी बाई टू है, ठीक है, और ये पॉइंट टी है। आपकी सिंपल वेव होती है, उसको आप किसी इक्वेशन से रिप्रेजेंट करते हो, जैसे कि y is equals to a sine omega t, y is equals to a cos omega t। उसी तरह हम इस वेव को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे उसको हम देखते हैं। जब आपने डिस्टेंस ट्रैवल किया, इस वेव ने डिस्टेंस ट्रैवल किया ज़ीरो से टी बाई टू, ठीक है, जब ने डिस्टेंस ट्रैवल किया ज़ीरो से टी बाई टू, तब आपकी वाई की वैल्यू क्या होगी, ए है। और जब इसने टी बाई टू से टी तक का डिस्टेंस ट्रैवल किया तब इसका एम्पलीट्यूड क्या है, माइनस ए। तो इसका मतलब y की वैल्यू ए होगी कब, जब वो ज़ीरो से t by two distance travel करेगी। तो जो ये वाला पाथ है इसको हम रिप्रेजेंट कर लेते हैं स्मॉल टी से, ठीक है, ये आपका स्मॉल टी से हम इसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। इसका मतलब जब टी की वैल्यू, ठीक है, स्मॉल टी की वैल्यू ज़ीरो से टी बाई टू तक है, ठीक है, ज़ीरो से टी बाई टू तक है, तब आपकी वाई की वैल्यू क्या है, ए है। ठीक है, जब टी की वैल्यू, जब टी की वैल्यू टी बाई टू से टी तक है, टी बाई टू से कैपिटल टी तक है, तब आपकी वाई की वैल्यू क्या है, माइनस ए है। ठीक है, इसको मैं थोड़ा कंबाइंड फॉर्म में लिखूं तो इस वेव को हम कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, y is equals to a, ठीक है, कब, जब ज़ीरो टी की वैल्यू ज़ीरो से टी बाई टू है, ठीक है, और माइनस ए जब टी की वैल्यू टी बाई टू से टी तक है, कैपिटल टी तक। तो ये y है, इसको मैं फंक्शन ऐसे भी लिख सकता हूँ, फंक्शन ऑफ ओमेगा टी। अब हम क्या करेंगे, इस वेव के लिए फोरियर सीरीज निकालेंगे। आपको पता है आपकी फोरियर सीरीज क्या होती है, आपकी फोरियर सीरीज क्या होती है, A f of omega t, f of omega t is equal to, जिसको आप वाई से भी डिनोट कर सकते हो, ठीक है, is equal to A naught plus summation n की वैल्यू वन से infinity a n cos n omega t plus summation n की वैल्यू वन से infinity b n sine n omega t. आपकी फोरियर सीरीज होती है। ठीक है, तो फोरियर सीरीज के लिए हम क्या करते हैं, ए not, A N और बी एन की वैल्यूज को निकालते हैं और फिर से इसी इक्वेशन में हम पुट कर देते हैं, तो हमारे पास फोरियर सीरीज आ जाती है। ठीक है, हमें Square Wave का एनालिसिस करना है with the help of Fourier theorem या फोरियर सीरीज। तो इसके लिए हम फोरियर सीरीज निकालेंगे और यहाँ हमारा फंक्शन कौन सा होगा, ये वाला फंक्शन होगा एफ ऑफ ओमेगा टी या फिर y is equals to ये वाला फंक्शन। इस फंक्शन के लिए हम फोरियर सीरीज़ को निकालेंगे। तो फोरियर सीरीज़ निकालने के लिए हम क्या करेंगे, ए not, A N और बी एन की वैल्यूज़ को निकालते हैं, आपको पता ही है। तो देखिए, आपने इस यूनिट की जो आपने वीडियो नंबर टू देखी है जिसमें मैंने evaluation of A naught, A N, B N करवाया था, ठीक है, जिसमें मैं ए not, A N और बी एन की वैल्यूज़ निकाल ली थी in the interval zero to T. तो उसमें जो आपकी वैल्यूज़ थी ए not, A N और बी एन की, वो वैल्यूज़ आपको याद रखनी है, उन्हीं वैल्यूज़ का यहाँ यूज़ होगा, क्योंकि यहाँ हम इंटरवल ज़ीरो से टी के लिए ले रहे हैं, ठीक है, ज़ीरो से टी, हमारी वेव ज़ीरो से टी इंटरवल के अंदर ट्रैवल कर रही है, इसलिए हम जो ए not, A N और बी एन की वैल्यूज़ को लेंगे वो ज़ीरो टू टी इंटरवल के लिए लेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम किसकी वैल्यू निकालेंगे, ए नॉट की। ए नॉट की तो वहाँ हमने ए नॉट की क्या वैल्यू निकाली थी, ए नॉट की आपने वैल्यू निकाली थी A naught is equals to one by T integration zero to T F of omega T D T, ये वैल्यू आपने निकाली थी। ये देखिए, हमने ये टॉपिक करा था एवेल्यूएशन ऑफ फोरियर कोफिशिएंट्स, उसमें हमने ए नॉट की वैल्यू क्या निकाली थी, one by T integration zero to T Y D T, Y यहाँ एफ ऑफ ओमेगा टी है आपका। ए नॉट की वैल्यू आपने क्या निकाली थी, ये निकाली थी एफ ऑफ ओमेगा टी की फॉर्म में, one by T zero to T F of omega T D T, ठीक है। ए एन की क्या निकाली थी आपने वैल्यू, ये निकाली थी two by T integration zero to T F of omega T cos M omega T D T. और बी एन की वैल्यू क्या निकाली थी, two by T integration zero to T F of omega T sine M omega T, ठीक है। एम ले लो चाहे एन ले लो, कोई कांस्टेंट ही है। तो ये तीनों वैल्यूज़ को आपको याद रखना है। एफ ऑफ ओमेगा टी का आपका क्या मतलब है, ये वाई, ठीक है, और वाई किसके इक्वल है, ए के इक्वल है, जब आपका जो ये टी है वो जीरो से कैपिटल टी बाई टू के बीच में वेरी कर रहा है, ठीक है। और वाई क्या है, माइनस ए है, जब आपका ये छोटा T capital T by two और टी के बीच में वेरी कर रहा है, ठीक है। आपकी जो ये वेव है ज़ीरो टू टी के बीच में है, ठीक है। जे मैं इसको ब्रेक कर देता हूँ, इस डिस्टेंस को यहाँ से यहाँ तक के जो डिस्टेंस को मैं जो ब्रेक कर देता हूँ zero to T by two और टी बाई टू से टी के बीच में, ठीक है। इंटीग्रेशन का क्या मतलब होता है, इंटीग्रेशन का मतलब होता है ज़ीरो से टी इंटरवल के अंदर जोड़ना, ठीक है, मतलब कि इस यहाँ से यहाँ तक पूरे डिस्टेंस को जोड़ना, ठीक है। जब मैं इसको इंटीग्रेशन को ब्रेक कर दूं कि पहले मैं यहाँ से यहाँ तक जोड़ता हूँ, फिर यहाँ से यहाँ तक जोड़ देता हूँ, ठीक है, यहाँ से यहाँ एडिशन कर देता हूँ, प्लस यहाँ से यहाँ एडिशन कर देता हूँ, ऐसे भी तो कर सकता हूँ ना, जोड़ना ही है। तो इस इंटीग्रेशन को इसका मतलब मैं ऐसे तोड़ देता हूँ वन बाई टी, ठीक है, ज़ीरो से पहले टी बाई टू, ठीक है, ज़ीरो से टी बाई टू, फिर टी बाई टू से टी कर दूंगा, ठीक है, तो ज़ीरो से T by two F of omega T D T plus T by two से टी, ठीक है।
टी बाई टू से टी और f of omega t d t. ऐसे हम तोड़ सकते हैं, इंटीग्रेशन को स्प्लिट कर सकते हैं। तो ऐसे हमने जीरो टू टी को ऐसे दो इंटीग्रेशन में स्प्लिट कर दिया, ठीक है। अब देखिए जब आपकी interval zero to T by two है, ठीक है, zero to T by two है, मतलब कि <clears throat> स्मॉल टी जो आपका है जीरो से टी बाई टू के बीच में है, ठीक है, तब आपकी वाई की वैल्यू क्या है, एफ ऑफ ओमेगा टी की वैल्यू क्या है, देखिए यहाँ से ए है, ठीक है, जब आपका टी जीरो से टी बाई टू के बीच में है, ठीक है, तो इसलिए मैं यहाँ ई ए लिख देता हूँ, तो ए डी टी, ठीक है, इंटीग्रेशन टी बाई टू और वन बाई टी बाहर एज इट इज़, ठीक है, ये वन बाई टी यहाँ है बाहर, इस इंटीग्रेशन को हमने ऐसे दो में तोड़ा है, प्लस अब यहाँ टी बाई टू से टी के बीच की इंटरवल है, ठीक है, तो जब टी बाई टू से टी तक की इंटरवल है तब आपकी वाई की वैल्यू या एफ ऑफ ओमेगा टी की वैल्यू क्या है, माइनस ए है, ठीक है, इसलिए यहाँ मैं एफ ऑफ ओमेगा टी की जगह माइनस ए लिख दूंगा, तो यहाँ तो माइनस आ जाएगा तो प्लस की जगह माइनस लिख देता हूँ, इंटीग्रेशन टी बाई टू से टी ए डी टी, ठीक है। अब सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है, इंटीग्रेशन कर लेते हैं। ए तो आपका वैसे भी कांस्टेंट है, इसको जो मैं बाहर ही कर दूँ तो यहाँ बाहर आ जाएगा, ये तो कांस्टेंट है ना, और यहाँ से भी इंटीग्रेशन से मैं इसको बाहर निकाल देता हूँ, ठीक है। अब देखिए one by T D T का इंटीग्रेशन क्या होगा, टी हो जाएगा, ठीक है, टी लिमिट्स कहाँ से कहाँ तक, ज़ीरो से टी बाई टू माइनस यहाँ भी डी टी का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, यहाँ बाहर ए भी लगा हुआ है ए, ठीक है, माइनस ए यहाँ क्या हो जाएगा, स्मॉल टी, ठीक है, डी टी का integration small T capit capital T by two से टी तक आपकी लिमिट्स हैं, ठीक है। अब क्या करते हैं, यहाँ भी अपर लिमिट और लोअर लिमिट पुट कर देते हैं और यहाँ भी अपर लिमिट और लोअर लिमिट पुट कर देते हैं, तो आपके पास क्या आ जाएगा, ये आपके पास आ गया था, ठीक है। अब देखिए यहाँ अपर लिमिट पुट कर देंगे और लोअर लिमिट पुट कर देंगे। A upper limit, upper limit क्या है, T by two minus lower limit क्या है, जीरो, ठीक है, माइनस बाहर ए, अपर लिमिट क्या है, टी माइनस लोअर लिमिट क्या है, कैपिटल टी बाई टू, ठीक है। थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई करते हैं, one by T A T by two minus zero T by two ये आ जाएगा, माइनस ए टी, ठीक है, plus A T by two, minus अंदर मल्टीप्लाई हो गया, ये ए टी बाई टू है, ठीक है, और ये भी ए टी बाई टू है, तो A T by two plus A T by two क्या आ जाएगा, two A T by two, ठीक है, two A T by two minus A T as it is और बाहर one by T as it is, ये टू से टू कट गया, ठीक है, तो आपके पास क्या बचा, ए टी बचा माइनस ए टी बचा, A T minus A T, और ये क्या बन जाएगा, जीरो बन जाएगा। इसका मतलब ये पूरी टर्म क्या बन गई, जीरो बन गई, तो आपके पास ए नोट की वैल्यू क्या आ गई, जीरो आ गई, ठीक है, उस वेव के लिए। अब हम नेक्स्ट किसकी वैल्यू निकालेंगे, ए एन की वैल्यू निकालेंगे। ए एन की वैल्यू आपकी क्या थी, जब आपने एवेल्युएशन ऑफ फोरियर कोफिशिएंट्स पढ़ा था, ए not, A N और बी एन की वैल्यूज़ को पढ़ा था, तो उसमें आपने ए एन की वैल्यू क्या निकाली थी, तो आपकी आई थी A N is equal to two by T integration zero to T F of omega t cos n omega t. वहाँ आपने एम लिया था, चाहे आप एम लो चाहे एन लो, ठीक है। तो यहाँ मैं एन ही ले लेता हूँ, N omega T D T, ठीक है। तो इसको सॉल्व करते हैं। एफ ऑफ ओमेगा टी की आपके पास दो वैल्यूज़ हैं, जहाँ एक तो ए है और एक माइनस ए है, ठीक है। ए नोट की वैल्यू को निकालते समय ज़ीरो टू टी इंटीग्रेशन को हमने दो पार्ट्स में स्प्लिट किया था, वैसे ही हम यहाँ भी स्प्लिट कर देते हैं। तो A N is equals to two by T, ठीक है, ज़ीरो टू टी यहाँ इंटीग्रेशन है, तो इसका मैं ऐसे लिख सकता हूँ zero to T by two, ठीक है। फिर मैं टी बाई टू से टी तक कर दूंगा, ठीक है, जैसे कि हमने अभी करा है। F of omega t cos n omega t d t as it is plus integration T by two से टी, ठीक है। इस इंटीग्रेशन को मैं दो में स्प्लिट कर रहा हूँ, टी बाई टू से T F of omega t cos n omega t d t, ठीक है। अब देखिए जब आपकी इंटीग्रेशन ज़ीरो से टी बाई टू है, मैं दिखा भी देता हूँ, जब आपकी इंटीग्रेशन ज़ीरो से टी बाई टू है, कैपिटल टी बाई टू, जब टी आपका ज़ीरो से कैपिटल टी बाई टू के बीच में वैरी कर रहा है, तब आपकी वैल्यू क्या है, तब आपकी वाई की वैल्यू क्या है, ए है, ठीक है। और जब आपका आपके इंटीग्रेशन जब आपका जो स्मॉल टी है वो कैपिटल टी बाई टू से टी के बीच में वैरी कर रहा है, तब आपकी वाई की वैल्यू क्या है, माइनस ए है, ठीक है। जब आप कह सकते हो एफ ऑफ ओमेगा टी की वैल्यू क्या है, माइनस ए है। इसका मतलब जब आप इंटीग्रेशन करोगे zero to T by two के बीच में, ठीक है, तभी आपका एफ ऑफ ओमेगा टी क्या आएगा, ए आएगा, ठीक है। A cos n omega t d t, zero से टी बाई टू इंटीग्रेशन, ठीक है, बाहर two by T as it is है, और जो ये टू बाई टी है ये ब्रैकेट के बाहर होगा, क्योंकि ये टू बाई टी इससे मल्टीप्लाई हो रहा है ना इस टर्म से, ये टर्म तो मैंने दो में स्प्लिट कर दी, इसका मतलब ये वाला अब इस दोनों टर्म से मल्टीप्लाई होएगा, इसे टू बाई टी को मैंने बाहर कॉमन लेके लिखा हुआ है क्योंकि ये दोनों से मल्टीप्लाई होएगा। Two by T integration zero to T A cos n omega t d t plus integration T by two से टी, ठीक है, यहाँ में क्या आ जाएगा, माइनस ए, माइनस में बाहर ले लेता हूँ, cos n omega t d t, ठीक है। अब देखिए ए तो आपका कांस्टेंट है, इसको मैं बाहर लिख लेता हूँ, ठीक है, यहाँ भी आपका कांस्टेंट है, इसको मैं बाहर लिख लेता हूँ। अंदर क्या बचेगा, cos n omega t d t, cos n omega t d t, cos n omega t की इंटीग्रेशन क्या होती है, साइन होती है, ठीक है, minus sine n omega t होगी और अपॉन में इस टर्म का डिफ्रेंशिएशन होता है, ठीक है, विद रिस्पेक्ट टू टी, तो वो क्या आ जाएगा एन ओमेगा, ठीक है। Upper limit T by two है, लोअर लिमिट ज़ीरो है, माइनस सिमिलरली यहाँ भी होगा minus sine n omega t, ठीक है, अपॉन में इस टर्म का differentiation n omega T by two से टी तक का लिमिट्स, ठीक है, और बाहर two by T A as it is. आगे देखते हैं, यहाँ हम अपर लिमिट पुट कर देंगे, फिर लोअर लिमिट पुट कर देंगे। सिमिलरली यहाँ भी अपर लिमिट और लोअर लिमिट पुट कर देंगे, upper limit minus lower limit कर देंगे, तो कर देते हैं। जो आपका ये ए है, ये वाला, ये तो अंदर आएगा ना इस ब्रैकेट के, तो यहाँ ब्रैकेट भी आएगी, ठीक है। तो ये ए इसके साथ है और जो ए यहाँ था वो भी यहाँ नहीं लिखा था मैंने पहले, तो वो मैंने लिख दिया, ठीक है। अपर लिमिट आपकी क्या है, कैपिटल टी बाई टू, तो minus sine n omega capital T by two आ जाएगा और अपॉन में क्या चल रहा है, एन ओमेगा, ठीक है। माइनस लोअर लिमिट आपकी क्या है, साइन ज़ीरो, ठीक है, अपॉन एन ओमेगा, यहाँ ब्रैकेट लगेगी, ठीक है, क्योंकि आपका यहाँ देखिए बाहर नेगेटिव है ना, ठीक है। आगे देखिए माइनस ए अंदर होगा ना, माइनस ए, ठीक है, माइनस ए, यहाँ भी हम माइनस बाहर जो ले लें तो ये प्लस का बन जाएगा, sine n omega upper limit T है, ठीक है, अपॉन में n omega, minus lower limit क्या है आपकी, टी बाई टू है, तो n omega T by two upon n omega, ठीक है। अब सॉल्व करते हैं, two by capital T minus A. अब देखिए टी की जो आपके पास वैल्यू होती है कैपिटल टी की, वो क्या होती है, टाइम पीरियड की जो आपके पास वैल्यू होती है वो होती है टू पाई बाय ओमेगा। ये वैल्यूज़ को हम यहाँ पुट कर देंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ भी ओमेगा यहाँ भी ओमेगा, कुछ ना कुछ कट कुट जाएगा, ठीक है। तो साइन एन ओमेगा टी की जगह क्या पुट कर दूंगा, टू पाई बाय ओमेगा, और साथ में ये नीचे टू भी तो है, तो अपॉन में टू और पूरे के नीचे एन ओमेगा। ये टू से टू कट गया, ये ओमेगा से ओमेगा कट गया, तो आपके पास क्या बचा, साइन एन पाई, ठीक है, साइन एन पाई। और साइन एन पाई की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। साइन कोई भी पाई हो उसकी वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है, तो ये टर्म जीरो हो जाएगी, ठीक है। और यहाँ तो साइन जीरो जीरो ही होता है, तो ये टर्म भी पूरी जीरो हो जाएगी, ठीक है। तो ये तो पूरी टर्म आपकी क्या होगी, जीरो होगी, ये पूरी टर्म, ठीक है। साथ में ए भी मल्टीप्लाई हो रहा है ना, माइनस ए, तो वो जीरो होगी, plus A sine n omega t की वैल्यू भी हम यहाँ पर कर देंगे टू पाई बाई ओमेगा, ठीक है, अपॉन में एन ओमेगा माइनस यहाँ क्या है साइन एन ओमेगा टी की वैल्यू भी यहाँ पर कर देंगे टू पाई बाई ओमेगा और नीचे टी टू भी तो है तो टू अपॉन में एन ओमेगा। फिर से टू से टू कट गया, ओमेगा से ओमेगा कट गया, यहाँ क्या बचा साइन एन पाई, ठीक है, साइन एन पाई क्या होता है जीरो होता है, तो ये वैल्यू तो पूरी जीरो होगी। यहाँ से ओमेगा से ओमेगा कट गया तो क्या बचा साइन टू एन पाई। मैंने अभी बताया कोई भी पाई हो आपकी साइन की वैल्यू क्या होती है जीरो होती है, तो ये भी टर्म जीरो होगी, ये टर्म जीरो हो गई, ये टर्म जीरो हो गई, ये भी टर्म जीरो हो गई, तो बचा क्या, कुछ नहीं बचा, ठीक है। तो टू बाई टी ये टर्म जीरो माइनस ये टर्म जीरो, ये पूरी टर्म जीरो, ठीक है, तो पूरी टर्म क्या आ गई आपके पास जीरो ही आ गई। तो ए एन की वैल्यू क्या आ गई जीरो आ गई, ठीक है, ए नॉट की वैल्यू भी जीरो आ गई और ए एन की वैल्यू भी जीरो आ गई, ठीक है। एक ना आपकी ए एन के लिए आपके पास एक गलती होगी, यहाँ ना माइनस नहीं आएगा, यहाँ प्लस आएगा, कोस की integration plus sine n omega t होती है, तो यहाँ प्लस आएगा, यहाँ भी प्लस आएगा, ये प्लस चल रहा है तो यहाँ भी प्लस ही रहेगा, ठीक है, यहाँ बाहर माइनस नहीं आएगा, यहाँ माइनस रहेगा, ठीक है, यहाँ प्लस नहीं होगा, ठीक है, यहाँ भी प्लस ही रहेगा, यहाँ माइनस रहेगा। देखिए ये टर्म ज़ीरो है, ये टर्म ज़ीरो, ये टर्म ज़ीरो, ये टर्म ज़ीरो, तब भी होना तो ज़ीरो ही है सारा, ठीक है, तो आंसर आपका ज़ीरो ही आना है। अब हम निकालते हैं बी एन की वैल्यू। बी एन की वैल्यू फिर से वही बात, जो आपने सेकंड वीडियो देखी है इस यूनिट की तो आपको बी एन की वैल्यू भी पता होगी क्या है। तो क्या है आपकी बी एन की value, B N is equals to two by T integration zero to T f of omega t sine n omega t d t. ये आपकी किसकी वैल्यू थी, बी एन की वैल्यू थी। अब फिर से इस इंटीग्रेशन को मुझे स्प्लिट करना है, तो यहाँ क्या आ जाएगा टू बाई टी, इंटीग्रेशन को स्प्लिट कर देंगे zero to T by two, ठीक है, f ome of f omega t sine n omega t d t, ठीक है, plus integration T by two से T f of f omega t cos n sorry sine n omega t d t, ठीक है। अब जब आपकी integration zero to T by two में इंटरवल ये है zero to T by two, तब एफ ऑफ ओमेगा टी की वैल्यू क्या है, ए है, ठीक है, तो इंटीग्रेशन जीरो से टी बाई टू, यहाँ मैं क्या लिख दूंगा ए, पर ए कांस्टेंट है इसलिए इसको मैं पहली बार लिख रहा हूँ, sine n omega t d t plus integration T by two से टी, यहाँ एफ ऑफ ओमेगा टी की वैल्यू क्या होगी, माइनस ए होगी, क्योंकि आपके इंटरवल टी बाई टू से टी के बीच में, तो यहाँ क्या आ गई माइनस ए आएगा, ठीक है, तो मैं ए माइनस ए को बाहर ही लिख लेता हूँ और प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है।
और अंदर क्या बचेगा, sine n omega t d t बचेगा, ठीक है। अब इंटीग्रेशन कर देते हैं सिंपल इन दोनों टर्म्स की, और देखिए ब्रैकेट के बाहर बाहर टू बाई टी भी तो है, तो ब्रैकेट के बाहर टू बाई टी भी है, ठीक है। आगे देखते हैं साइन की इंटीग्रेशन क्या होती है, साइन की इंटीग्रेशन होती है कोस, ठीक है। तो यहाँ मैं लिख दूंगा कोस, तो कोस एन ओमेगा टी, और इसकी फिर से डिफ्रेंशिएशन होती है विद रिस्पेक्ट टू टी, तो अपॉन में एन ओमेगा, इसकी जो डिफ्रेंशिएशन करते हैं विद रिस्पेक्ट टू टी, और ज़ीरो से टी बाई टू लिमिट्स है, माइनस ए, इसकी इंटीग्रेशन क्या होगी, फिर से वही cos n omega t upon n omega, limits कहाँ से कहाँ तक, टी बाई टू से टी। अगले पेज में मैं अपर लिमिट और लोअर लिमिट को पुट कर दूंगा। आपके पास टू बाई टी, बाहर यहाँ टू बाई टी था ना, और यहाँ ए है और यहाँ भी ए है, तो ये ए और ए को भी मैं कॉमन ले लेता हूँ, ठीक है। एक बार ही लिखता हूँ, बार बार क्या लिखना है, तो ए को मैं यहाँ बाहर ही कॉमन ले लूँगा, तो ये टू ए बाई टी हो जाएगा, ठीक है। तो टू ए बाई टी अंदर क्या है आपके पास, cos n omega, upper limit put करनी है ना, तो एन ओमेगा टी, ठीक है, और अपॉन में क्या है n omega, minus lower limit, sorry यहाँ टी बाई टू आएगा, minus lower limit, lower limit क्या है ज़ीरो, ठीक है, तो कोस एन ओमेगा ज़ीरो और नीचे क्या है एन ओमेगा, ठीक है। आगे माइनस माइनस अपर लिमिट क्या थी, cos n omega, upper limit थी आपके पास टी, ठीक है, upon n omega, minus lower limit क्या थी, टी बाई टू थी लोअर लिमिट, अपॉन में n omega as it is, ठीक है, ये आ गया। आ, आगे देखिए जो आपकी ये टी की वैल्यू होती है वो क्या होती है, वो आपके पास होती है टू पाई बाई ओमेगा। फिर से टी की वैल्यू आपको याद रखनी है, ठीक है, टाइम पीरियड के लिए। तो ये वैल्यू हम यहाँ पुट कर देते हैं, आपके पास क्या आ जाएगा टू ए बाई टी, ठीक है, यहाँ टी की जगह हम क्या पुट करेंगे टू पाई बाई ओमेगा, और ऊपर ये मल्टीप्लाई हो जाएगा ओमेगा, ठीक है, अंदर भी ऐसे टी की वैल्यू पुट कर देंगे, cos n omega two pi by omega into में टू अपॉन में n omega as it is minus zero into n omega क्या होता है, जीरो होता है, तो कोस जीरो क्या होता है वन होता है, तो वन अपॉन एन ओमेगा आ जाएगा ये, ठीक है, माइनस यहाँ भी टी की वैल्यू पुट करेंगे कोस एन ओमेगा टी की वैल्यू क्या है टू पाई बाई ओमेगा और अपॉन में एन ओमेगा एज इट इज, ठीक है, minus cos n omega t की वैल्यू क्या है टू पाई बाई ओमेगा और नीचे ये टू भी तो है इंटू में टू अपॉन एन ओमेगा। यहाँ देखिए यहाँ आपके पास जो ये टू है टू से टू कट गया, ठीक है, और ये ओमेगा से ओमेगा कट गया, आपके पास क्या बचा कोस एन ओमे एन पाई, ठीक है, कोस एन पाई बचा अपॉन में एन ओमेगा, ठीक है, minus one upon n omega as it is.
ठीक है, फिर से माइनस ओमेगा से ओमेगा कट गया, यहाँ क्या बचा टू एन पाई, ठीक है, cos two n pi upon n omega minus, यहाँ से ये ओमेगा से ओमेगा कट गया, टू से टू कट गया, यहाँ क्या बचा cos n pi n omega as it is, ये ब्रैकेट और ब्रैकेट के बाहर क्या चल रहा है आपका, और ये टू से टू कट गया, ठीक है, ये चल रहा है ए ओमेगा बाई पाई। देखिए इसके नीचे भी एन ओमेगा है, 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 तो एन ओमेगा को मैं बाहर ही कॉमन ले लेता हूँ, तो ये आ जाएगा a omega upon n omega pi आ जाएगा, ठीक है, और ये ओमेगा से ओमेगा भी कट गया साथ, अंदर क्या बचा आपके पास cos n pi minus one, इस माइनस को अंदर मल्टीप्लाई करवा देता हूँ, minus cos two n pi, ये प्लस बन जाएगा plus cos n pi, cos n pi ये भी प्लस का cos n pi, cos n pi plus cos n pi two cos n pi, ठीक है, तो two cos n pi minus one minus cos two n pi, ठीक है, ए अपॉन एन पाई बाहर एज इट इज़। जो हमने यहाँ साइन की इंटीग्रेशन करी है ना वो आपकी नेगेटिव होती है, तो इसलिए यहाँ नेगेटिव आएगा इसके आगे, और इसके आगे भी आपका नेगेटिव आएगा बी एन की वैल्यू के केस में। ठीक है, यहाँ आपका बाहर माइनस आएगा और यहाँ बाहर प्लस आएगा, क्योंकि साइन बदल गए ना, ठीक है, तो यहाँ माइनस चलेगा बाहर, यहाँ प्लस चलेगा, यहाँ भी प्लस चलेगा बाहर, यहाँ माइनस चलेगा, ठीक है। अब ये प्लस अंदर मल्टीप्लाई हुआ तो ये प्लस हो गया, ये माइनस हो गया, ये प्लस माइनस की आप गलती देख लेना थोड़ी सी, यहाँ माइनस आएगा, यहाँ प्लस आएगा। अब देखिए कोस एन पाई माइनस का है, माइनस कोस एन पाई, तो क्या हो जाएगा माइनस का टू कोस एन पाई, ये प्लस वन और ये plus cos two n pi. आगे आपको क्या करना है, अब देखिए कोस पाई की वैल्यू क्या होती है, मतलब कि cos even multiple of pi, cos even multiple of pi, pi आपकी वैल्यू होती है वन, ठीक है, जैसे कि cos two pi, four pi, cos six pi, cos eight pi, इन सब की जो वैल्यू होती है ना आपके पास प्लस वन होती है, ठीक है। जब यहाँ पाई के आगे कोई इवन नंबर लगा हो, ठीक है, तब आपकी कोस की वैल्यू क्या आएगी, वन आएगी। और यदि यहाँ कोई ऑड नंबर लगा है, जैसे cos one pi, cos three pi, cos five pi, वो वैल्यू आपके पास माइनस वन होती है, ठीक है। अब यहाँ तो आपको पता नहीं है कि जो आपकी वैल्यू है कोस की वो प्लस पाई मतलब कि प्लस वन आएगी या माइनस वन आएगी, आपको इतना पता है कि एन मल्टीप्लाई बाय पाई आपका यहाँ तो प्लस वन प्लस वन होगा या माइनस वन होगा, ठीक है। पर आपको ये नहीं पता नहीं एन ओड है या इवन है, इसलिए आप यहाँ क्या लिखोगे, माइनस वन की पावर एन लिख दोगे, ठीक है। जे एन की वैल्यू यहाँ प्लस होती है तो आपको पता है ये वन बनेगा, जे एन की वैल्यू यहाँ इवन होती है तो आपको पता है कि इस पूरे की वैल्यू आपके पास प्लस वन आएगी, ठीक है ना। तो इसलिए जे आप यहाँ भी वैल्यू जे इवन रखते हो, ठीक है, जैसे टू रखो, फोर रखो, सिक्स रखो, तो माइनस वन किसके किस में कन्वर्ट हो जाएगा, प्लस वन में हो जाएगा, ठीक है। माइनस वन की पावर इवन क्या होता है, प्लस वन होता है, तो इसलिए इस टर्म को आप क्या ले सकते हो, माइनस वन की पावर एन। की वैल्यू जीरो वन टू थ्री कुछ भी हो सकती है, plus one as it is, plus आपको साथ साथ पता चल रहा है कि ये आपका इवन ही आएगा क्योंकि टू के साथ एन मल्टीप्लाई हो रहा है। एन की वैल्यू वन टू थ्री फोर कुछ भी हो, जैसे वन है तो टू वन द टू, टू पाई हो जाएगा और इवन मल्टीपल ऑफ पाई है ये। एन की वैल्यू टू होगी, टू टू ज़ा फोर, फोर पाई हो जाएगा, ठीक है, इवन मल्टीपल ऑफ पाई है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ हम वन ही लिख सकते हैं, आपको पता है प्लस वन ही आना है, ठीक है। और बाहर ए अपॉन एन पाई आ जाएगा, तो ये आपके पास आ जाएगा ए अपॉन एन पाई, ठीक है, टू प्लस माइनस वन की पावर एन। और यहाँ आप देख सकते हो इस कोस एन पाई के बाहर टू भी लगा हुआ था, तो यहाँ भी टू आएगा और यहाँ भी टू आएगा। यहाँ से मैं टू को कॉमन ले लूँ, टू को कॉमन लोगे तो क्या आ जाएगा, two a by n pi, ठीक है, वन प्लस माइनस वन की पावर एन आ जाएगा। ये एक आपके पास यहाँ एक मिस्टेक हो गई है, यहाँ टू था ना, कोस एन पाई के बाहर टू भी तो था, तो यहाँ मैंने टू लिख दिया और आगे माइनस भी था तो यहाँ माइनस भी आएगा, ठीक है। तो ये प्लस नहीं आएगा, यहाँ माइनस आएगा। तो ये two a by n pi one minus minus one की पावर एन आएगा, ठीक है। तो ये आपकी किसकी वैल्यू आ गई, ये आपकी वैल्यू आ गई बी एन की। तो बी एन की वैल्यू आपके पास क्या है, two a by n pi one minus minus one की पावर एन ब्रैकेट बंद। अब बी एन की वैल्यू किसके ऊपर डिपेंड करती है, इस एन के ऊपर डिपेंड करती है, ठीक है, कि बी एन की वैल्यू क्या आएगी। आप देख सकते हो जे यहाँ एन आपका इवन है, ठीक है, जे आपकी एन की वैल्यू इवन है, ठीक है, तब आपके पास ये क्या बन जाएगा, प्लस वन बन जाएगा ना, जे एन की वैल्यू इवन है, ठीक है, तो ये आपका प्लस वन बन जाएगा, वन माइनस और ये क्या बन जाएगा, वन बन जाएगा। वन माइनस वन क्या होता है, जीरो होता है, और जीरो इंटू समथिंग जीरो होता है, तो बी एन की वैल्यू क्या होगी, जीरो। जब एन इवन है तो बी एन क्या है, जीरो है, ठीक है। और जब एन ओड होगा, जब एन ओड होगा तो क्या होगा, एन ओड है तो इस पूरे की वैल्यू क्या आएगी, माइनस वन ही आएगी, ठीक है। तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो वन प्लस वन टू हो जाएगा, ठीक है। तो टू हो गया, टू को बाहर मल्टीप्लाई करोगे तो four a by n pi आ जाएगा, four a by n pi, ठीक है। इसका मतलब जब एन ओड है तब बी एन की वैल्यू क्या है, four a by n pi, ठीक है।
इसका मतलब आपके पास फाइनल बी एन की वैल्यू आपके पास क्या आ चुकी है, बी एन की वैल्यू आपके पास आ चुकी है B N is equals to bracket start four A by N pi, कब, जब एन आपका ओड है, ठीक है, और बी एन की वैल्यू ज़ीरो होगी जब एन आपका क्या है, इवन है, ठीक है। तो ये आपकी बी एन की वैल्यू आ गई। यहाँ जो ये आपके एन आ रहा है ना, ये एन कुछ भी हो सकता है, वन टू थ्री फोर, ठीक है, एन की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, ठीक है। तो अब क्या करोगे, putting the values of A naught, A N, B N in Fourier series. Fourier series में आप ए नॉट, ए एन और बी एन की वैल्यूज को पुट कर दो। यहाँ देखिए अब आपके पास एफ ऑफ ओमेगा टी क्या आ जाएगा, जीरो प्लस समीशन एन की वैल्यू वन से infinity zero plus four A by N pi, ठीक है। ए नॉट की वैल्यू जीरो आई थी, ए एन की वैल्यू भी आपके पास जीरो आई है और बी एन की वैल्यू आपके पास ये आई है, ठीक है। जी आपकी बी एन की वैल्यू भी हम यहाँ जीरो ले लेते हैं, ठीक है, बी एन की वैल्यू यहाँ हम जीरो ले लेते हैं तो आपके पास तो F of omega T zero आ जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ ये वैल्यू लेंगे बी एन की four A upon N pi, ठीक है। इसका मतलब यहाँ हम एन को क्या मान के चल रहे हैं, ओड मान के चल रहे हैं। तो आपके पास बी एन की वैल्यू क्या आएगी, four A by N pi आएगी, ये हम लेके चल रहे हैं। तो पूरा थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं। तो एफ ओमेगा टी किसके इक्वल आ गया, समीशन एन की वैल्यू वन से infinity four A upon N pi, ये आपकी क्या आ गई एफ ओमेगा टी की वैल्यू, या फिर आप कह सकते हो कि आपकी जो Square Wave थी या फिर जो आपकी rectangular wave थी उसको आप ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हो, ठीक है, by with the help of Fourier theorem या Fourier Series.